बिशब हिंदू परिशब के आहवान पर जहां देश पर में परशब के कारेकरताओं दौरा महा महीम रास्टपती को ग्यापन बेज़ कर देश में चलाए जा रहे इसलामिक जिहाद के खिलाफ आवास बुलंद की बिशब हिंदू परिशब के आहवान पर जहां देश पर में परिशब के कारेकरताओं दौरा महा महीम रास्टपती को ग्यापन बेज़ कर देश में चलाए जा रहे इसलामिक जिहाद के खिलाफ आवास बुलंद की है वहीं छोटी काशी मंडी में भी बिशब हिंदू परिशब ने उपज मंडी के माधिम से महा महीम रास्टपती को एक ग्यापन बेज़ा परिशब के जिलाध्यक्ष हरमीत सिंग बिट्टू की अग्वाई में उपायक्त करेले पहुंचे परिशब के कारेकरताओं ने महा महीम रास्टपती को भेज़े ग्यापन के माधिम से देश में इसलामिक जिहाद को लेकर बातावर्ण तैयार कर रहे शरारती तत्मों के खिलाफ कड़ी कारवाई करने की मांगी है इस अबसर पर जिलाध्यक्ष हरमीत सिंग बिट्टू ने कहा कि इसलामिक जिहाद को लेकर कुछ ताक्ते ऐसा माहौल बनाने का प्यास कर रही है जिसे हिंदुत्व पर विप्रीत प्रभा पड़े उन्होंने महा महीम रास्टप से ऐसी देश्ट्रोहित दाक्तों पर लगाम लगाने की मांगी है अर्मीत सिंग बिट्टू जिलाध्यक्ष विश्विंदुपर्शक जिलामंडी पिछले कुछ सालों से इंदुस्तान में एक इसलामिक जहाद को लेकर एक ऐसा वातावण मनाया जा रहा है जिससे की हिंद हिंदु धर्म को अपमानित किया जाए परताडित किया जाए हिंदुओं पर एक तरह का एक श्रहंतर योजनाबद तरीके से जो सारी चीजी हुरी है इनको लेकर जो एक वातावण बना जा रहा है एक अलवा अलगाववादी मासिक्ता का एक जो है वो फौधार ओपन किया सामान्य गतिविदी होती है लेकिन उसको जो है वो बढ़ा चड़ा कर पेश किया जाता है अलवसंखियक समुधाय द्वारा और उसको हिंदु धर्म और हिंदु मानसिक्ता से जोड़कर जो गो सेवक है जो राम भगत है जो रस्त भगत है बेंश भगत है उनकर जो है वो इस तरह के अख्यत किये जाते हैं और उसके जवाब ने जो हो हमने किये जाते हैं इन चीजों को पूरा दिमोद करती है और इसी इसी चीजों को लेके इन चीजों को बंद करवाने के लिए इन चीजों को रोक लगवाने के लिए आज पूरे देश में ये एक कारेकरम बना इसें गिलाह दिए तकि उसमें यह वाली मानसिक्ता जो चल रही है लव जहाद कडि़ेगा जिहाद उन्दोलन एक चल रहा है है संस्रीटी के खिलाफ ऑंडू जटी संस्रीटी को मिटाने के खिलाफ जो चल रहा है इसका विरोध करने के लिए गयरू इनभू किया गया गया सक किया गया संदोऀ तो यह कम आज गयोट मोदे के तुर आपन किया गया है उसमें यह उनसे उनर्व किया Om कि इस तरह की जिहादी ताकतें जो हिंदु वरक के हिंदु धर्म के खिलाफ और हमारी सनातन पतिती के खिलाफ कारे रत हैं इन पर रोक लगाई जाए नहीं तो आने वाले समय में कहीं ऐसा नहीं इसको जब इसका अभी परीत पर स्थितियां पैदा हो जाएगी जब हिंदु धर्म की तरफ से भी इसकी तरफ से पूरा रिटैलियेट करना शुरू कर दिया जाएगा तो स्थिती जो है वो समान्य से ज्यादा बत्तर खराब हो जाएगी इससे पहले कि इस स्थिती बिगड़े हमारा राश्टरपती महोजे से अंडोध रहेगा कि वो इस पर गंभीरत करते हुए सरकार को और अजन्सियों को जो है वो यादीश चारी किया जाए और इस तरह की जो मांसिक्त है उसके